नमस्ते है जी मैं हूँ धेरेवान आपका अपना हीलिंग मास्टर दोस्तों एक बहुत प्यारा सा सवाल है क्योंकि फरवरी आ रही है और लव, रिलेशन्शिप, ब्यूटी ये सारी चीजों पर शार्चा बहुत हो रही है बहुत सवाल आपके आ रहे है आप ही कोई पूछन वाला नहीं है क्योंकि एक ही सावाल पर डिटेल वीडियो मैं बना रहा हूँ कि रिलेशन्शिप जो है कई बार ऐसा होता है अभी पसंद पंचा में के लिए बहुत अच्छा रिलेशन्शिप के लिए वीडियो बनाया है मैंने तो बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्हें सती सिंबोल नहीं पता है जो लोग अभी जिनके पास यह रूस कौर्ट्स नहीं है या फिर द्रस्टेट वगरा भी नहीं है तो वो ऐसा क्या कर सकते हैं या फिर कभी-कभी ऐसा होता है कि कुछ ऐसे रिश्टे होते हैं जो अच्छे थे बट अब बिगड़ गए हैं चीजे अच्छा करना है और उसे अच्छा करने के लिए आज मैं एक बहुत प्याना रेमेडिया आपको बता रहा हूं और एक इंजल नंबर भी बताऊंगा अब सब्सक्राइब तो एंजल नंबर दिख लेजिए जो रिश्टे खराब हो रहे हैं जो अच्छे थे और अभी किसी में जोसे खराब हो गए हैं और दूरिया आ गई हैं दोनों लोग चाहते हैं पास आना या कोई एक इंसान चाहता है पास आना लेकिन दूसरा इंसान किसी मजबूरी के वज़े से पास नहीं आ पार तो ऐसे कंडिशन में हम एक इंजल नमबर लिख लेते हैं 443234,3 443234,3 तो ये इंजल नमबर आप लिख लीजिए लेफ्ट बॉड़ी पार्ट में रैड पैंस है ये गुलाबी पैंस है और अगर आप लेफ्ट हैंड साइडर हैं लेफ्टी जिसे बुलते हैं तो आप रैड बॉड़ी पार्ट में लिख लेना याद मा रहे तो बीना सुझे समझे लेफ्ट बॉड़ी पार्ट में लिख करो कोई दिक्कत नहीं है इंजल नंबर पर इस्तिमाल कैसे करना है इस पर डिटल वीडियो है तब देख लीजेगा उसे भी यह रेमेडी समझना बेटा कि गुलाब का फुल अपने अंजली में रखिए जो लोग हीलिंग नहीं जानते हैं उनलों के लिए हैं गुलाब का फुल अपने पाम में दोनों अंजली में रखिए और तीन कपूर रख लिजेए हिलिंग सेंस की बहुत ही शांदर रेमेडी है और सबसे अच्छा काम करता है यह वसंतरितों में ठंड के मौसम में जो बारिश ठंड जैसा मौसम बना होता है उसमें बेस्ट काम करता है तो रखिए अपने पाम में और उसको असे ठेक लेजिए गुलाब का फूल तीन कपूर ढख लेंगे ऐसे और अंगोटे से दबा देंगे अगली साथ मिनट तक उन सारी बातों को सोचेंगे जो आपके रिष्टे में बहुत सुन्दर तरीके से हो चुकी है या जो आप चाहते हैं कि आपके रिष्टों में वो सारी चीज़े हो जो हो चुकी है अच्छी चीज़े और जो आप चाहते हैं वो हो मतलब कि फेक इट तेलियो मेक इट मतलब उन चीज़ों की कलपना करेंगे जो होनी चाहिए जो होना है जिससे आप चाहते हैं हो जाएं उन चीज़ों की कलपना करेंगे आपकी कलपना में आप दोनों खुश होने चाहिए बहुत ब्यूटिफल मेमोरी होनी चाहिए तो ये एक खुबसुरत तरीका होगा जिसमें आप अगले साथ मिनट तक इस सब चीज़ों को विजुलाइस करेंगे बटाएक चीज़ याद रखना कि आपके और आपके विजुलाइसिशन के बीच में कभी अगर डाउट आया तो याद रखना कि वो डाउट पहले मैनिफेस्ट होगा कि ये आप हो और ये आपका वो गोल है जिससे आप इस अलाइस करना चाहते हो और इस बीच में कोई भी डाउट आया तो याद देखना वो डाउट पहले मैनिफेस्ट हो जाएगा और इसके बाद ये बना रहा तो ये भी होगा लेकिन अगर डाउट मैनिफेस्ट हो गया तो क्या आप मैनिफेस्ट कर पाऊगे हो तो अब आप समझ चुके हो कि गुलाब के फूल से साथ मिनट तक आप इस चीज़ को बुलाओगे और इस गुलाब के फूल को तलाब में पोखर में या बहते वे नदी में सबसे अच्छा है बहता हुआ नदी बहते वे नदी में आप उसे बहा दीजिए और अगले नौ मैने तक जितने भी शुकरवार आएंगे उसमें ये प्रक्रिया करना बहुत कम शुक्रवार में ही रिजल्ट मिल जाते हैं लेकिन नौ महने की ये पूरी पकड़िया ये जो नौ महने का जो पूरा कोर्स है वो पूरा जरूर करना क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टन्ट है कि आप इसे इसे कम्प्रिट करें क्योंकि आप इसको सिप पाना नहीं चाहते, इसे बनाना चाहते है, बनाय रखना चाहते है, और ये बनेगा तब ही जब आप इस पर अपनी पूरी शद्धा देंगे, आशा करता हूँ, रिष्टों से जुड़ा ये जो महिना है, आपके बहुत काम आएगा, आपको, आपके सुन्दर्ता को, आपके रिष्टों को परमात्मा का आशिरवात मिले, आने वले अध्यायों में बहुत कुछ नया सिखना है, तब तक के लिए, नमस्ते है जी